Rajasthan विधानसभा अध्यक्ष की ओर से प्रदीप कासलीवाल जी आज अदालत में पेश हुए। सर, सबसे पहले अदालत का आज क्या कहना था इस पूरी याचिका पर, क्योंकि काफ़ी कुछ मांग की गई थी, डिमांड एक दो नहीं थी, पांच डिमांडें थी उनकी।
देखिए, जो भी याचिकाकर्ता ने मांग की आज उस पर तो चर्चा हुई नहीं, क्योंकि बहस शुरू होते ही उन्होंने कहा कि हम जो याचिका है उसका संशोधन चाहते हैं और हम वायरिस चैलेंज करना चाहते हैं। तो कोर्ट ने उनको समय दे दिया कि अगर ऐसा है तो आप वायरिस या जो भी अमेंडमेंट संशोधन चाहते हैं आप ले आइए, और अगर वायरिस चैलेंज होते हैं तो मसला एकल पीठ से खंडपीठ के समक्ष जाएगा। तो जब भी जो होगा वो तब पता चलेगा। आज की तारीख के अंदर जो रिलीफ वो चाह रहे थे कि कल की सुनवाई या स्पीकर के समक्ष जो अपीयर होकर के अपना जवाब प्रस्तुत करना है वो उसको स्टे किया जाए, वो रिलीफ आज की तारीख में याचिकाकर्ता को नहीं मिला है।
कोई टाइम फ्रेम मांगा इसके लिए कि एक दिन दो दिन कितना वक्त चाहिए उन्हें?
नहीं, ये तो उसके अधिकार है, याचिकाकर्ता चाहे तो आज अमेंडमेंट लगा करके कल वापस से एप्लीकेशन लगा के लिस्टिंग कर ले, तो उनको देखना है कि उनको कितनी इससे अर्जेंसी है और कितना जल्दी वो उच्च न्यायालय से रिलीफ चाहते हैं।
लेकिन सबसे पूरा ये मामला यही है कि विप का उल्लंघन, विप जब विधानसभा चलती है उसी वक्त है, उनको इसी बात को लेकर आपत्ति थी कि विप किस बात का।
सर, विप तो पार्टी, विप का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो पार्टी का डिसिप्लिन मेन करे, मेंटेन करे, और इसीलिए एक विप ऑफिसर जो होता है, विप अधिकारी होता है, वो होता है। उनके द्वारा ये विप जारी किया गया कि आप विधायकों की जो बैठक हो रही है उसमें उपस्थित हो, और कोई उस बैठक में उपस्थित नहीं होता, उसकी अवहेलना करता है, आता नहीं है, जवाब नहीं देता, तो एक तरीके से पार्टी के अगेंस्ट जा रहा है। जो विप का अगेंस्ट होने का ग्राउंड है डिस्क्वालिफिकेशन का, यहाँ पे याचिका जो स्पीकर महोदय के समक्ष लगाई है वो ये नहीं है, वहाँ ये लगाई है कि इनका कंडक्ट इस तरीके का है जिससे मान लिया जाए कि वो पार्टी को वॉलंटरली छोड़ना चाहते हैं, और इसमें उच्चतम न्यायालय द्वारा नज़ीरें हैं कि अगर आप ऐसा कोई कृत्य करते हो तो उसको माना जाए कि आप वॉलंटरली छोड़ रहे हो, और अगर कर, ऐसा करते हो तो वो डिस्क्वालिफिकेशन का ग्राउंड होता है।
सर, एक आखिरी सवाल, चूंकि आप स्पीकर की तरफ से आए हैं और स्पीकर के खिलाफ इस पिटीशन में एक वर्ड का यूज किया गया है, उसमें ये कहा गया है कि स्पीकर
ग्राउंड यू के अंदर कि उन्होंने सीएम के दबाव में है, वो अभी क्योंकि हमें अवसर नहीं मिला है उस पर बोलने के लिए, जब भी अगर अवसर आता है तो हम उस पर टिप्पणी करेंगे, क्योंकि ग्राउंड में ये चीज़ नहीं रेस की जा सकती है। बाकी क्योंकि वो कोर्ट का मसला है उस पर मैं अभी टिप्पणी करना सही नहीं समझूंगा।
ठीक है सर। तो Rajasthan विधानसभा अध्यक्ष की ओर से प्रदीप कासलीवाल आए तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि किस ग्राउंड के आधार पर वक्त मांगा गया है। अब सचिन पायलट के खेमे पर डिपेंड करेगा कि कितनी जल्दी वे अमेंडमेंट लेके आते हैं Rajasthan हाईकोर्ट में। चीफ जस्टिस के पास उस अमेंडमेंट को पेश करना पड़ेगा, उसके बाद चीफ जस्टिस देखेंगे कि ये सिंगल बेंच में जाना है, डबल बेंच में जाना है या उससे भी कोई लार्जर बेंच में का के लेवल का मामला है, क्योंकि बात संविधान के जो दल बदल कानून है उससे जुड़ी हुई है। तो जल्दीबाजी में सचिन पायलट का खेमा भी इस पूरे मसले पर कुछ नहीं करना चाहता। एक बात तो साफ है कि अब कानूनी दाव पेच में शायद ये मामला कुछ वक्त तक उलझता जा रहा है, क्योंकि आरोप स्पीकर भी, भी लगे हैं और स्पीकर की ओर से इस पर अदालत में काफ़ी बड़ी टिप्पणी भी की जाएगी। कैमरामैन दिनेश कुमावत के साथ श्रीवत्सन, जयपुर, News24.